प्रधान मंत्री की आवास योजना का लियाब लेने वाले बुलन सहर के एक परिवार ने इमानदारी की निसाल पेस की है दरसन पुलन सहर के सनाय कस्डे में रहने वाले इस करीब परिवार को प्रधान मंत्री की आवास योजना का लाब मिल रहा है योजना के तहर ग्रहणी के बैंक खाते में 25,000 रुपए किस्ट आई जिसकी जानकारी उसके मुबाइल फोन पर आये संदेश से मिली परिवार ने उस पैसे को निकाल कर मकान में लगाना शुरू कर दिया लेकिन इसी दोरन ग्रहणी रानी के मुबाइल पर एक और संदेश आये जिसमें जानकारी भी गई कि खाते में 1,5,000 रुपए और आया है संदेश देखने के बाद परहणी रानी अपनी पास्बुक लेकर बैंक पहुची जब उसने अपनी पास्बुक खाते में जमा पैसे के इंट्री कराई तो हैरान रहे गई क्योंकि पास्बुक में जो पैसा दर्ज हुआ वो 1,5,000,000 है घर पहुचकर इसकी जानकरी अपने पती इरसाथ को दी जिसके बाद ये दमपती जिलादी कारी से अपने खाते की जाच कराने के लिए अपील कर रहे है साथ ही ये दमपती इसके खाते में गलती से आये पैसे क्यों वापस कराना चाहते है वहीं परिवार को अब तक ये नहीं पता कि उसके खाते में डेड़ लाग रुपे कैसे आया यू तो ये गरीब परिवार आठी तंगी से जूज रहा है और परिवार ये तक नहीं समझ पा रहा है कि उसके खाते में डेड़ लाग की रकम कैसे पहुंची लेकिन ये लोग चाते हैं कि इसके खाते में जिस गल्टी से भी किसी का पैसा आ गया है वो पैसा किसी तरह उस तक पहुच जाए मामला जिला बुलंद शेहर के कजबस नाया के महला पुरन खत्ता पट्टी हर नाम सिंका है